प्रिय दर्शकों, हमारे Shriman Narayan ज्योतिष संस्थान में आपका स्वागत है। आज हम आपके लेकर आए हैं अक्टूबर 2021 में मेष राशि वालों के लिए कैसा रहेगा यह पूरा महीना। पहले हम बताते हैं कि इस महीने में कौन से व्रत अथवा त्यौहार आएंगे। इस महीने में 7 अक्टूबर को शरद नवरात्र प्रारंभ होगा, 13 अक्टूबर को श्री दुर्गा अष्टमी, 15 अक्टूबर को श्री विजयादशमी और 19 अक्टूबर को शरद पूर्णिमा, 24 अक्टूबर को करवा चौथ का व्रत और 28 अक्टूबर को अहोई अष्टमी होगी। प्रिय दर्शकों, हम आशा करते हैं कि आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लिया है, अगर नहीं किया है तो कर लीजिए। अब हम आपको बताते हैं कि इस महीने में मेष राशि वालों के लिए ग्रहों की स्थिति क्या होगी, इस महीने में कौन से ग्रहों का अच्छा फल मिलेगा, कौन सा खराब होगा और कौन सी तारीखें आपके लिए बहुत अच्छी होंगी जिसमें कोई अच्छा बड़ा कार्य करते हैं तो आप सफल हो। इस महीने आपकी राशि के मालिक मंगल षष्ठम स्थान में बैठे हुए हैं, जो कि थोड़ी सी भाग दौड़ आपको बना सकते हैं, लेकिन आपकी सोची हुई सफलता सफलता मिलेगी, आपका मन प्रसन्न रहेगा। मंगल षष्ठम में है, त्रिखष्ट एकादशे भौम सर्वारिष्ट प्रशांत है। छठें घर का मंगल बहुत अच्छा फल देते हैं, सफलता देंगे, भाग्य में उन्नति कराएंगे, आपको धार्मिक यात्रा भी करने का अवसर मिल सकता है। इस महीने में आ, मंगल की स्थिति अच्छी रहेगी, कुछ खर्च की संभावनाएं भी इस महीने बन सकती हैं और चिड़चिड़ापन से आपको बचना चाहिए। अब हम आपको बताते हैं इस महीने में सूर्य की स्थिति क्या होगी और क्या फल मिलेगा, क्योंकि आपके पंचमेश विद्या के कारक सूर्य हैं जो कि षष्ठम में ही बैठे हुए हैं। बुध मित्र के घर में षष्ठम में सूर्य बहुत अच्छा फल देते हैं, जो कि राजकीय क्षेत्रों से आपको सफलता मिल सकती है। अगर आप कोई परीक्षा दे रहे हैं तो उसमें आपको सफलता मिलेगी, पूरी संभावनाएं हैं। कोई मुकदमा अगर आपका चल रहा है तो उसमें आप सफल हो सकते हैं, सफलता मिल सकती है या आपके अनुकूल कार्य हो सकते हैं। सूर्य की स्थिति बहुत अच्छी है, जो कि अगर विदेश जाने का योग बना रहे हैं तो भी यह महीना आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। इस महीने 15 अक्टूबर तक सूर्य और मंगल दोनों ही षष्ठम में रहेंगे। कई सोची हुई सफलताएं आपको मिल सकती हैं, कई यात्राएं भी आपको करनी पड़ सकती हैं। सूर्य की स्थिति अच्छी होने की वजह से राजकीय क्षेत्रों में सफलता मिलेगी, पिता से सुख मिलेगा। अब हम आपको बताते हैं इस महीने में बुध की स्थिति क्या होगी। इस महीने में बुध भी आपके षष्ठम में ही विराजमान है, जो कि थोड़ा सा भाग दौड़ आपको बना सकते हैं, लेकिन मनचाही सफलता मिलेगी। अगर आप कहीं परीक्षा दे रहे हैं तो उसमें सफलता मिलेगा। कोई नया बिजनेस अगर इस महीने प्रारंभ करना है तो आप 15 तारीख से पहले कर लीजिए तो बहुत अच्छा रहेगा। 15 अक्टूबर से पहले करिए तो आपकी सफलता मनोकामना पूरी होगी। इसमें लग्जरी सुविधाएं, अगर कोई गाड़ी लेना है या मकान लेना है तो आप एक तारीख 1 अक्टूबर से लेकर के 15 अक्टूबर के बीच में करिए तो अच्छा रहेगा। अब हम आप बताते हैं इस महीने में बृहस्पति की क्या स्थिति रहेगी? बृहस्पति इस महीने में आपके दसम स्थान में पद प्रतिष्ठा स्थान में बैठे हुए हैं, जो नीच भंग rajyog बना रहे हैं। आपको मान प्रतिष्ठा मिल सकती है, समाज में प्रतिष्ठा मिलेगा, धार्मिक यात्रा करने का अवसर मिलेगा और धार्मिक क्षेत्रों से आपको लाभ भी होगा। अगर कोई बिजनेस इस महीने आप प्रारंभ करना चाहते हैं तो बहुत अच्छा है यह महीना। बृहस्पति आपके सहयोग करेंगे। उनकी पांचवी दृष्टि धन पर है, जो कि धन की वृद्धि होगी, कुटुंब की वृद्धि होगी, आपको नए कार्य करने के अवसर प्राप्त हो सकते हैं। बृहस्पति की सातवीं दृष्टि सुख स्थान माता प्रॉपर्टी पर है। अगर कोई प्रॉपर्टी, मकान इत्यादि या जमीन लेना चाहते हैं तो यह महीना बहुत अच्छा आपके लिए रहेगा, ले सकते हैं। इस महीने में माता का भी स्वास्थ्य अच्छा रहेगा, माता से सुख मिलेगा, माता पिता का आशीर्वाद बराबर लेते रहें। बृहस्पति की नौवीं दृष्टि शत्रु पर है, जहां पर पहले से ही सूर्य, मंगल और बुध विराजमान हैं, जो कि मैंने आपको अभी पहले ही बताया कि राजकीय क्षेत्र से सफलता आपको मिल सकता है। कोई अगर परीक्षा दे रहे हैं तो यह महीना बहुत ही अच्छा रहेगा आपका, इसमें आपको सफलता मिल सकती है, मनचाही सफलता मिल सकती है, या अगर आपका कोई संतान परीक्षा दे रही है तो उसको भी सफलता मिल सकती है। अब हम आपको बताते हैं इस महीने में शनि के क्या पोजीशन रहेगा। शनि इस महीने स्वगृही दशम पर ही बैठे हुए हैं, जो कि कभी-कभी आपको बिजनेस या नौकरी को लेकर के उतार चढ़ाव देखने को मिल सकता है, लेकिन सफलता मिलेगा। खर्च की थोड़ी सी अधिकता ज़्यादा बनी रहेगी, खर्च पे आपको कंट्रोल करना चाहिए। और ऐसे में आपको धूम्रपान या मांस मदिरा का अगर सेवन करते हैं तो आपको बचना चाहिए, नहीं आपकी खर्च बढ़ जाएगी और टेंशन हर समय बना रहेगा। इसलिए आपको मांस मदिरा और धूम्रपान इत्यादि नहीं करना चाहिए। शनि की तीसरी दृष्टि खर्च पर है, थोड़ा खर्च कंट्रोल रखिए। और सातवीं दृष्टि भूमि भवन वाहन पर है, जो कि आपको थोड़ी सी भूमि भवन वाहन क्षेत्र में विलंब तो होगा लेकिन सफलता मिलेगी। शनि की दसवीं दृष्टि आपके पत्नी पर है, जो कि पत्नी का स्वास्थ्य शारीरिक पीड़ा संबंधी हो सकती है। विवाह इत्यादि अगर आपके बात चल रहे हैं तो थोड़ी सी विलंब के साथ होंगे, सफलता तो मिलेगी लेकिन विलंब के साथ। और ज्यादातर शनि आपका अच्छा ही फल देंगे। अब हम आपको बताते हैं इस महीने में राहु का क्या पोजीशन रहेगा आपकी पत्री में। इस महीने में राहु धन स्थान पर उच्च के बैठे हुए हैं। धन क्षेत्र को लेकर आपको भाग दौड़ बना रहेगा, लेकिन अचानक धन की वृद्धि भी होगी। ऐसे में आपको कहीं पर ब्याज पे धन नहीं देना चाहिए। आपको अगर कहीं दे भी रहे हैं तो लिखा पढ़ी के साथ करें। कोई सामान ले रहे हैं, अगर कोई वाहन ले रहे हैं, कोई मकान ले रहे हैं, जमीन ले रहे हैं, तो आप इसका कागज पत्र इत्यादि देकर ही लें तो ज़्यादा अच्छा होगा। केतु इस महीने आपके अष्टम में है, थोड़ा सा पेट का विशेष रूप से आपको ध्यान रखना चाहिए तो ज़्यादा अच्छा होगा।
केतु अष्टम में बैठकर उनकी पांचवी दृष्टि खर्च पर है, जो रोग संबंधी भी कुछ खर्च इस महीने हो सकता है। और केतु की सातवीं दृष्टि कुटुंब पर है, कुटुंब से भी कुछ हल्का फुल्का अनबन की संभावनाएं बन सकती है। नौवीं दृष्टि माता पर है, माता के थोड़ा स्वास्थ्य में हल्का सा कमी की संभावनाएं बन रही है। बाकी यह महीना पूरा बहुत ही अच्छा आपका जाएगा, हर क्षेत्र में सफलता मिलेगी और अनुकूल सफलता मिलेगी। अब हम आपको बताते हैं कि इस महीने में कौन सी तारीखें आपके लिए बहुत अच्छी होंगी, जो कि उन तारीखों को कोई भी अच्छा कार्य करें तो सफलता मिलेगी। इस महीने में छः, आठ, चौदह, सोलह, छब्बीस और सत्ताईस अक्टूबर को बहुत अच्छा कोई भी बड़ा कार्य करना है तो यह तारीखें आपके लिए बहुत अनुकूल सिद्ध साबित हो सकती हैं। अब हम आपको बताते हैं कि पूरा महीना स्वास्थ्य कैसा रहेगा। पूरे महीने में स्वास्थ्य ज़्यादातर आपका सही रहेगा, बस आपको पेट पर पेट का ध्यान रखना चाहिए, खाने पीने का परहेज करें, मांस मदिरा धूम्रपान इत्यादि न करें। अब बताते हैं कैसा रहेगा व्यवसाय पूरे महीने में। इस महीने में पंद्रह अक्टूबर तक जबरदस्त आपको सफलता मिलती रहेगी। है तो वैसे पूरा महीना अच्छा है, लेकिन पंद्रह अक्टूबर तक ज़्यादा अच्छा है आपको। अब आपको बताते हैं कि दाम्पत्य दाम्पत्य महीना बहुत ही अच्छा रहेगा, सफलता मिलेगी। कभी-कभी पत्नी के स्वास्थ्य में थोड़ी सी कष्ट आ सकती है। अगर प्रेम संबंध कहीं आपका चल रहा है तो इस महीने थोड़ी सी अड़चने आने की संभावनाएं बन रही हैं। अब आपको बताते हैं कैसा रहेगा सुख। इस महीने हर प्रकार से आपको सुख मिलेगा, मनोकूल सुख मिलेगा, मन प्रसन्न रहेगा, आपको भूमि भवन वाहन हर प्रकार से सुख प्राप्त होगा। अब क्या उपाय करें इस महीने में, जो कोई अगर थोड़ा रोड़ा आ रही है तो दूर हो। इस महीने में आप हनुमान जी की आराधना करें, प्रतिदिन हनुमान जी का आराधना करें, सुंदरकांड का पाठ करें या हनुमान चालीसा प्रतिदिन पाठ करें और भगवान सूर्य को प्रतिदिन जल दें। जल में तांबे के पात्र से दें, उसमें चावल, रोली, लाल फूल, थोड़ा सा गुड़ डाल दें और भगवान को सूर्य को गायत्री मंत्र पढ़ते हुए या सूर्य का मंत्र पढ़ते हुए जल दें और प्रतिदिन आदित्य हृदय स्रोत का एक पाठ डेली करें तो आपकी पूरा महीना अच्छे ढंग से जाएगी और जो कुछ रुके रुक रोड़ा आ रही कार्यों में उसमें सफलता मिलेगा। प्रिय दर्शकों, हम आशा करते हैं कि आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लिया है, अगर नहीं किया है तो कर लीजिए। इन्हीं शब्दों के साथ हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। Shriman Narayan.